हेलो फ्रेंड्स 30 जुलाई को आयुजित होने वाली RPSC 2nd grade exam group A और group B में भाग लेने वाले जो विद्यार थी हैं वो वीडियो जरूर देखिए तो आप ये मसोचे कि Sanskrit 6 या भी भाग का है उससे कोई मतलब नहीं है आपको तो GQ और मनोविग्यान त्यार करना है ठीक है RPSC ने से कहीं नहीं कहा है कि Sanskrit Department का पेपर जो आपके नहीं आएगा या उसके जो किसन वो आपके नहीं आ सकते ठीक है तो आपको पता ही है कि Negative Marking इसके इंदर होती है प्रते गलत उत्तर के लिए प्रशन अंग का एक बटा तीन भाग काटा जाता है और गोले काले करने के लिए आपको निले बाल पोइंट पेन का प्रियोग करना होता है सभी प्रशनों के अंग समान होते है क्यों सन देख सकते हैं आप मारवाड मियूरल्स के लिख कोन है इसके उत्तर है रामावतार अगरवाल रम जोला भुषन मद्यकालिन मारवाड में सरीर के किस भाग से समंदित है उत्तर है पेर प्रत्वी राज राठोर दुवारा रचित पुस्तक वेली किर्षन रुकमनिरी किस बासा में लिखी गी है तो ये डिंगल भासा में लिखी गी है गिंदर नर्ते का समंद किस स्थान से है सेखवाटी ओशिया के जेन मंदिर किस जिले में इस्तित है जोदपूर के अंदर डादूपंत का साहिते किस भासा में संग्रहित है गुंधाडी भासा में किस दुर्ग को गट भीटली के नाम से जाना जाता है तारागट दुर्ग को राजस्तान का छेत्रफल निम लिखे तो यूरोप ये देशों में से किनके छेत्रफल के लगबग बराबर है तो इसका उत्रोगा च्यार नमर का यानि नार्वे और पोलेंड ये एक तरफ प्रदेश है रावली के और दूसरी तरफ परवत चोटी है आपको सुमिलित करके सही कूट बताना है तो इसका उत्रोगा दो नमर का यानि उत्तरी रावली जो प्रदेश है इसकी चोटी है जो परवत चोटी है उसका नाम है भानगड मद्दे रावली जो प्रदेश है इसकी चोटी का नाम है तारागड और दक्षन रावली जो प्रदेश है उसकी चोटी का नाम है रिशिकेश नीमन में से कोन से नदी राजस्तान की आंत्रिक अपभा तंत्र से संबद नहीं है मिश्त्री ठीक है रास्तान में बारवा जोडती लिंग कहां पर इस्तित है इसका उत्र होगा सिवाड अगला है केंद्रिय सुस्क बागवानी सहिस्तान जहां पर इस्तित है तो इसका उत्र होगा बिक्कानेर ये एक तरफ पसूँ के नसल है दूसरी तरफ उनकी नसलों के नाम है आपको सही कूट बताना है तो इसका उत्र होगा तीन नम्मर का यानि उंट की जो नसल है वो है बिकानेरी, भेड की जो नसल है वो है मगरा, बकरी की जो नसल है ये जखराना और गाय की जो नसल है वो है रठी फिर है राजस्तान सहकारे डेरी फेडरेशन लिमिटेट का मुख्याले कहां इस्थित है उत्र होगा जैपूर में वर्ष 2001-2011 आवदी में राजस्तान के निमनांकित जिलो में से किस में उच्चतम दसकी जनसंग्या वर्दी दर पाईगी उत्र होगा बाड मेर राजस्तान में निमन लिखित में से किस प्रकार के वर्ण पचेतर से 110 सेंटिमेटर उस्त वार्षिक वर्षा वाले च्चतरों में पाई जाते हैं तो सुष्क सागवान वर्ण एक तरफ उद्योग हैं दूसरी तरफ वो कहां इस्तित हैं ठीक है तो आपको बताना है इनमेशी सुमेलित कौन सा नहीं है तो तीन नमर का सुमेलित नहीं है बाकी सुमेलित आप पड़ लीजे प्रत्वी पर भूमिशत है कि उस तुंचाई कितनी है इसका उत्र होगा 840 म नेमलिकित महसागरों में से कोन सा एक संभवतिया पेंथा लास्था का अवसिष्ट भाग है तो इसका उत्र है प्रशांत महसागर कोन सी एक ग्रहनी पवन नहीं है उत्र होगा मानसुन पवने ये सुचियां एक तरफ प्रियाटन केंदर है दूसरी तरफ जिले हैं सुमेल ठड़ा जो है ये जोदपूर के अंदर हिस्तित है लालगड प्रियाटन के अंदर जो है ये बिकानेर के अंदर हिस्तित है और गागरों का किला जो प्रियाटन हिस्तल है ये जालावार के अंदर हिस्तित है अगले विश्ट वर्तमान विश्टो में कोन सा प्रदेश रिना प्रबावित नहीं होता है तो इसका उत्र होता है नारवेश्टर नेमन लिखित नदियों में से कौन सी एक गंगा में दक्षन की ओर से नहीं मिलती है गंगा में दक्षन की ओर से नहीं मिलने वाले नदिये गोमती बाकि तीनों दक्षन की ओर से मिलती है नेमन लिखित में से कौन सी गेश, ओजोन, ख्षरण के लिए प्रतेक्सत है उत्रदाई नहीं है उत्रोगा कारबंडाई अक्साइड नेमली खित में से कौन सी भारतिय रज्य की ना तो तटरेखा है ना अंतराष्ट्री सीमा इसका उत्रोगा तेलंगाना किस संब्यदान संसोदन अधिनियम ने राजस्तान में राजप्रमुक सैंस्ता का लोग किया था तो उत्रोगा साथवा संब्यदान संसोदन अधिनियम अगला है मुख्यमंत्री की न्यूक्ती भार्ग के संब्यदान के किस अनुछेद की अंतरगत की जाती है अनुछेद 164 फिर एक तरफ क्रांती दूसरी तरफ सम्बत छेतर कॉन सी क्रांती किस छेतर से limited है साइक sources आपको बताना है तो चाड़ नुमर का उतर होगा यानि हरित क्रांती जो है यória किस छेतर में उए थी करसी छेतर में उए थी पीत करांती जो है ये तिलन के छेतर में हुई थी श्वेत करांती जो है ये दुग्द के छेतर में हुई थी और निली करांती जो है ये मचली पालन के छेतर में हुई थी निमलिकित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है एक तरफ रास्तान के मुख्य सचीवे दूसरी तरफ उनका कार्यकाल है तो आपको बताना इन में से गलत कौन सा है तो तीन नमर का जो है ये गलत है बाकि तीनों सही है राजस्तान राज्य सचिवाले की निमनांकित पदादिकारιों पर विचार कीजिए इन पदादिकारियों का सही अवरोही करम क्या है अवरोही करम बताणा आपको ठीक है तो इसका उतर है चार नम्मर का यानि पहले मुखे सचीव फिर उससे छोटा कोन होता है सासन सचीव फिर उससे छोटा तरिक सचीव और फिर उससे छोटा उप सचीव थीक है उल्टे करम में सीनियर से जूनियर की तरब फिर अगला है राजस्तान लोक्षेवायो के सदस्यों की संख्या और सेवा सर्तों का अवधारन कोन करता है उत्रोगा राज्येपाल रज्य पाल अपने स्वविवे की एक कर्तियों को छोड़ कर अपने कर्तियों का निर्वहन खालिस्तान की सहायता और सला से करेगा उत्रोगा मुख्य मंत्री एब मंत्री परिशद अगला है दो अक्टूबर 1969 को नागोर में राजस्थान में पंचायती राज का ओप्चारी बुद्गाटन किस ने किया था तो इसका उत्रोगा जवारलाल नेरुने राजस्तान पंचायती राजदिनियम 1994 की अनुसार जिला इस्थापन समिती का देख्ष कोन होता है उतर है जिला प्रमुक सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्तति में ग्राम सभा की बेठ़ के देख्षता कोन करेगा उतर होगा ग्राम सेवक बारसासन अदिनियम बारसरकारा अदिनियम 1919 के संदर्व में निम्लांकित कत्रों में कौन सा कत्र गलत है ऐस सत्ते है तो चार नमर का विदान सभा का कारेकाल पांच पर सिनिस्षित किया गया ये गलत है पाकि तीनु सही आपड़ लिजे रास्तान राज ये मानवादी का रायोगा गठन कब हुआ था उतर है दो नमर का उनिसु निन्यानम के अंदर किस अवस्तर पर गांदी ने गोशना की कि भार्द में ब्रेटिस राज इस महां देश में नेतिक बोतिक शांस्क्रतिक और अध्यात्मिक विनाश लेकर आया है मैं इस शासन को अभी साब मानता हूँ मैं शासन की इस विवस्ता को छिन भिन करने आया हूँ राजद्रो है मेरा धर्म हो गया है तो ये आपको बताने किस अवसर पर कहा था इसका उत्र होगा एक नम्मर का 6 अपरेल 1930 को दांडी में ठीक है भारत के संब्यदान की निमनांगित अनुचे दो में से किस को डोक्टर भीमराव अमेडगर ने संब्यदान की आत्मा का था उत्तर होगा तीन का अनुचे बत्तीस इन में से कौन सा गलत है एक तरफ संब्यदानिक प्रावधान है दूसरी तरफ उनके श्रोत है तो आपको बताना है गलत कौन सा है तो चार नमर का गलत है आपात उपबंद जो है रूस इससे नहीं लिए गए है ठीक है ये गलत है ये जर्मने से लिए गए है बाकी तीनों सही आप पढ़ लिजे फिर बारसा सन दिनी है मुनिस्तो पैंटीस के संदर्व में अगला है एक तरह मूल अदिकार है दूसरी तरह पनुछेदा आपको क्या करना है सही कूट बताना है कि इनका सही कूट जो है वो कौन सा है तो इसका जो उत्र होगा वो होगा दो नम्मर का ये दो नम्मर का उत्र इसका सही होगा यानि कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिसेद की सनुछेद में किया गया है उत्र होगा चोबीस में अन्तह करण की सवतंत्रता का उले की सनुचेद में किया गया है अनुचेद 25 में, बलात स्रम का निसेद की सनुचेद में किया अनुचेद 23 में, अलब संक्य क्यों के हितों की सुरक्षा का उले की सनुचेद में किया अनुचेद 29 में, अगला है, निमनांकित में कौन सा कथन भारत के राष्ट्रपती के संधर्व में सही नहीं है, तो पहला कतने ये सही नहीं है, वह संसद के किसी भी सदन को विगटित कर सकता है, ठीकने ये गलत है, बाकी तीनों सही आपड़ लिजे, निमनांकित कतनों पर विचार केजे और सही कूट का चैन कीजे, तो इसका उत्र होगा, दो नमर का यादि सेकंड और थर्ड दोनों सही है, परधान मंत्री के सलापर अन्य मंत्रियों के न्युक्ति राष्ट्र प्रति के ताहिए, परधान मंत्री राष्ट्र पती के परसाद पड़्यंद अपना पतद्धरन करता है, ये भी सही है, ठीक है, gay, निमनांकि पढ़ लिजे निमनांकित राजनितिक दलों में कौन सा एक वर्तमान में माननेता प्राप्त राष्ट्री राजनितिक दल नहीं है तो तीन नम्मर का समाजवादी पार्टी ये राष्ट्री राजनितिक दल नहीं है सिमला समझोते पर किस वर्ष में हस्ताक्सर हुए थे उत् उस्टरप उनके पर्तीक चिन है ठीक है तो आपको यह बताता है कि इन में इस गलत कोन सा है गलत कोन सा है तो इसका होगा दो नम्मर का ये गलत है बाकी तीनों सही आप पढ़ लिजे बार्थ में केंदर रज्य समंहों से समंहित स्रकारिय अयोग परतीवेधन किस वर्स प्रस आपसे आप इसको लेटेस्ट रियाद करो केंद्रिये सांख्या की कारियले के दुआरा 2015 में राष्ट्रिये लेखा सांख्या की में संसोधन के पस्चात भारती अर्थ विवस्ता की विकास की दर्की गड़ना के लिए नेमन में से किस माप का प्रियोग किया गया है उत्रोगा इस्थिर बाजार कीमतों पर सकल गरेलूत पाद नेमन में से किस वर्ष में बारत की इस्थिर कीमतों पर प्रतिवेक्ती विशुद राष्ट्रियाए में गिरावट सरवादिक रही है इसका उत्र हूगा एग नम्मर का 1999-80 परदानमंत्री किसान समपदा योजना के बारे में नेमन में कून सा कथन सही नहीं है तो दो नम्मर का कथन है यह सही नहीं है बाकी तिनों सही आ पड़ लिजे अगला है बार्तिय वायू शेना ने राजस्तान में जहां युद्धा ब्यास वायू सक्ती 2019 करना ते किया उत्तरोगा पोकरण इसको करेंट के आधार प्रयाद कीजिया आप वर्स 2018 में बार्त के सर्वस रेष्ट दस पुलिशी स्टेशनों में राजस्तान के दो पुलिशी स्टेशनों को पहला और साथवा इस्थान मिला पहला इस्थान पाने वाला पुलिशी स्टेशन कौन सा है तो उत्तर है कालू पुलिशी स्टेशन बिकानेर अगला है नेमल लिकित में से किसका दिसंबर 2018 में राजस्तान किरकेड संग के अधेक्स के रूप में चेयन हुआ था उतर है CP जोसी ठीक है CP जोसी अगले एक नीमन में से कौन सा कथन महात्मा गांधी राष्ट्री ग्रामें रोजगार गारंटी स्कीम के बारे में सही नहीं है मतलोग गलेत कौन सा है तो एक नमर वाला है गलेत है आप पढ़ लिजे बाकी तीनों सही है ये भी आप पढ़ लिजे याद करने की दृष्टी से प्रिक्सिया के लिए माचे मिक्सिक्स अबोर्ड राष्टा ने दस्विकक्सा की दो जार गुनिस की प्रिक्से कराने की तित्यां तै की है उत्तर है एक नमर का अब इसको करन्ट के आदार पर याद कर लो आप राष्टान के नम निर्वाचित मुख्य मंत्री असोग एलोद का सफद गरेन समारो जेपूर में जहां आयोजित हुआ दो नमर का है अलबर्ड होल राष्टान सरकार में असोग चांदना जिसके मंत्रियें उत्रह यूवा मामलाद एवं खेल राष्टान के उद्योग क्रसी विभागने जहां क्रसी पारिस्तिती की प्रियेटन एवं अंत्राष्ट्री पूस्पनुसंदान केंदर विक्षित करने की योजना बनाई है उत्रोगा माउंट आबू जनवरी 2019 में पूने में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम्स में भीलवाडा की फिर दोस कायम खाने ने किस इस परदा में सुरुन पदक जीता था उत्तरहे 200 मिटर बटर फलाइन ये क्विशन दूसरे तरीके से भी आ सकता है दिसंबर 2018 में गाम मामुसर में दो दिविशी लोग संगीत और कलाउट सो का आयोजिन किया गया ये गाम राजस्तान के किस छेत्र में इस्तित है उत्तरहे से खावाटी अगले है रमन एवं अनमोल की एक ही बुद्धि लब्दी है जो 120 है रमन अनमोल से दो वर्ष छोटा है यदि अनमोल 12 वर्ष कहा तो रमन की मान सी कायोग क्या होगी तो उत्तर होगा 3 नमर का 12 वर्ष वह प्रतम मनोवेग्यानिक जिसने मानोवेक्तित्व के अवचेतन भाग की विवस्तित रूप में छानवीन का प्रियास किया है कौन है सिगमंड फ्रायड नेमलिकित में से कौन सा कतन दिगम के बारे में सरवादिक उप्योग्त है उत्रोगा एक नमर का ये परक्रिया है उत्पाद नहीं एक विचार अथवा अवधारना के निर्मान में उप्यूक्त वेचारिक प्रकरिया जो नई मोलिक तथा उप्योगी है क्या कहलाती है उत्रोगा सरजनात मक्ता राज्तान विदान सभा में विपक्स के नेता कौन है तो इसका उत्रोगा तीन नमर का यह वर्तमान में गलत है आप इसको लेटिस्ट क्या दार पर याद कीजिए ठीकनर राजेंदर राठोड़े सायद वर्तमान में फिर नेम लिखित में से कौन सा सिद्धान्त अधिगम के विवारवादी सिद्धान्तों में सम्मिलित नहीं है उत्रोगा तीन नमर का छित्र सिद्धान्त बीएफ इसकीनर का अधिगम सिद्धान्त मुख्यत यह प्रियोग साला प्रियोगों प्राधारी था जबकि हलका दान्त किस प्रादारी था गणिती ये गणनाओं पर नेमन लिखित में से कौन सा अधिगम का निर्मितिवाद विचार नहीं है इसका उत्र होगा एक नमर का अधिगम वेशा का वेशा यानि हूँ भू संप्रत्यात्मक इसकीमा है ठीक है ये गलत है अगला है गेने गेने के उसा निमनांकित में से कौन से आठ में से चार आदिगम प्रकारों का सही पदानू करमिक करम है तो इसका चार नमर का जो है वो सही होगा बहु विवेदी करण फिर संप्रते, फिर सिध्धात, और फिर समस्य समाधान नेमलिकित में से कौन सी विक्तित्व आकलन की प्रक्षेपी तकनीक नहीं है उत्रोगा मिनेसोटा बहुस्तरी विक्तित्व अनुसुची नेमलिकित में से कौन सी अच्छी समायोजन की विशेशता नहीं है उत्रे चैर नम्मर का मेत्तुपण गलतिों की खोजने की अभीवरती और है इसको भी याद करो एकजाम की द्रश्टी से अगला है ने में लिकेद में से अध्यापक का कौन सा कारी विद्यार्ठियों की सरजनात्मक्ता में रुकावट है उत्रे विद्यार्षियों को शिग्रता से निरने के लिए जोड डालना भारती चिकिस्रकों, फिजिस्यन के नुसार व्यक्तितों के तीन अवयोग, पित यानि बाइल, वाद यानि वायो और कफ यानि मयुकस हैं व्यक्तितों का ये वर्गी करण कहलाता है उत्रे तीन नम्मर का प्रकार सिध्धांद अगला है नेम्द लिखित में से व्यक्ति की कौन सी विशेष्टा सामवेगिक वुद्धिमान व्यक्ति की विशेष्टाओं में सामविल नहीं है उत्रे समवेगों की अभिवेग्ति पर नियेंत्रन न रख पाना मंद गती से सीखने वाले बालकों के लिए नेम्द लिखित में से कौन सा सेक्षिनिक प्रावधान उप्यूक्त नहीं है उत्रोगा तीन नम्मर का तवरण अभी प्रेरणा में अधिगम में अभी प्रेरणा का नेम्द लिखित में से कौन सा कारिय नहीं है एक नम्मर का जीव को करम हीन तरीके से गतिमान करने में मदद करना जो कारी है वो भी पढ़ा करो एक पांच वर्स की सारेरिक आयो वाला बालक या बालिका साथ वर्स ये आयो वाले के समान परिक्षन पदों को सफलता पूर्वक पूर्ण कर लेती है या लेता है उसकी बुद्धी लब्दी क्या होगी तो एक नम्मर का है एक 140 अगले किसोरों के सारेरिक विकास के संधर्ब में नेम लिकित में से कौन सा कतन ऐसते यानि गलत कौन सा है चार नम्मर का गलत है सरीर की अनुपात में कोई परिवर्दन नहीं होना बाकि सही है पड़ो आप नेम लिकित में से कौन सा एक अभिक्षमता परिक्षन का उप्यूक्त अनुपरियोग होगा तो तीन नम्मर का है इसका उत्तर बालक के चिकिसा व्यवसा यानि डोक्टरी में सफलोने का परिक्षन करना एक बालक बुद्धी में उसत उपलब्दी अभिपरेणा में उच्च सर्जिनात मक्ता में नेमन और सामाजिक विकास में उसत है ये उधारन किसका है अंतर व्यक्तेग भिन्नता का बालक की विकास के संदर्ब में नेमन लिखित में से कौन सा कथन सत्ते है तो चार नमर का कथन सत्ते है विकास सामाने से विशिष्ट की और अग्रसर होता है अगला है कौनशी फसल का उत्पादन आहड में नहीं होता था उत्तर है इसको RPS ने डिलिट कर दिये है गुजर परतियारों की राज़दानी कौनशी थी इसका उत्रोगा एक नमर का पीलो मोलो यानि भीनमाल ठीक है अगला है हर केली सहिसकर्ट नाटक के रचियता कोन है उत्तर है विग्र है राज चतुर्थ अगला कि उसने महराना सांगा ने इब्रहायम लोदी को कोन से युद में परास्त किया था उत्रोगा खातोली एक जामे कि उसने उल्टा शूल्टा केसे भी आ सकता है आप अच्छी तरह इनको समझगर के याद किया करो अगला कि उसने किस सन में अकबर ने मान सिंग को सातर जार जात और छेजार सोवार का मनसव प्रदान किया था उत्रोगा सोला सो पाँच सन 1837 में बिजग पाड़ी बेराठ हिस्तित असो की सिलाले को किस ने खोजा था उत्रोगा केप्टन बार्ट ने फिर समसभा की स्थापना किस ने की थी उत्रोगा गोविंद गुरू ने मेवाड परजा मंडल की स्थापना किस ने की थी उत्र होगा मानिके लाल वर्माने मत्त से संका राजतान में विले कब वहा था उत्र होगा तीन नमर का 15 मई 1949 को अगला है सवतंत्रता संगराम के दोरान नेमन में से कोन सी महला जेल में नहीं गई थी तो चार नमर का है काली भाई बाकि तीनों गई हुई हैं किस लोग देवता की पतनी उनकी मरत्यों के बाद सत्य हो गई थी उत्र है तीन नमर का तेजा जी और लास्ट है कि सासको हस्मत वाला राजा का आ जाता है उत्र है दो नमर का रामाल देव तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना सेगन ग्रेड के सारे पेपर लिकरा मुँआ चितरे त्यारी गुरुआ